pro kabaddi season 10 का match number five Puneri Paltan versus Jaipur Pink Panthers के बीच में खेला जाएगा। सीजन 9 का फाइनल पुणे एंड जयपुर के बीच में खेला गया था एंड क्या वो रिपीट दोबारा होगा, क्या पुणे की टीम रिवेंज ले पाएगी कि नहीं, आइए इस मैच का प्रीव्यू करते हैं। Uh, सबसे पहले मैच की इंफॉर्मेशन पे नजर डाल ले तो मैच नंबर फाइव है Puneri Paltan versus Jaipur Pink Panthers, जो यहाँ पे आठ बजे खेला जाएगा E K A arena by Transstadia Ahmedabad में। अब यहाँ पे दोनों ही टीम्स के हेड टू हेड पे नजर डाल लेते हैं तो Puneri Paltan and Jaipur Pink Panthers के बीच में अब तक टोटल इक्कीस मैचेस हो चुके हैं, जहाँ पे पुनेरी पलटन की टीम आठ बार जीती है, जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम ग्यारह बार जीती है एंड दो बार जो मैचेस है वो यहाँ पे टाई हुए हैं। तो हेड टू हेड में जयपुर का पलड़ा भारी है। लास्ट मुकाबले की बात की जाए तो पीकेएल नाइन के फाइनल में ही दोनों टीम भिड़ी थी, जहां पे जयपुर की टीम ने पुणे को 33-29 के स्कोर से हराया था। तो हेड टू हेड में ओवरऑल जयपुर की टीम आगे चल रही है। दोनों टीम्स की Starting 7 पर नजर डाल लेते हैं। पुनेरी पलटन से शुरुआत करते हैं तो पुनेरी पलटन के Starting 7 में हमें देखने को मिल जाएंगे मोहित गोयत, असलम इनामदार, आकाश शिंदे। डिफेंडर्स में देखने को मिल जाएंगे अभिनेश नटराजन, संकेत सावंत, गौरव खत्री एंड मोहम्मद रेजा सादलू। ये यहाँ पे पुनेरी पलटन की Starting 7 रहने वाली है। वहीं पे जयपुर पिंक पैंथर्स की बात की जाए तो जयपुर पिंक पैंथर्स की Starting 7 इस तरीके से देखने को मिल जाएगा, जहां पे रेडर्स में हमें अर्जुन देसवाल देखने को मिल जाएंगे, वी अजीत कुमार देखने को मिल जाएंगे, राहुल चौधरी। डिफेंडर्स में देखने को मिल जाएंगे सुनील कुमार, रेजा मीर बगेरी, सहुल कुमार एंड अंकुश राठी देखने को मिल जाएंगे। तो ये यहाँ पे जयपुर पिंक पैंथर्स की Starting 7 इस मुकाबले में रहने वाली है। अब यहाँ पे दोनों ही टीम्स की Starting 7 को कंपेयर कर रहे हैं। इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, डेली कुछ ना कुछ बड़े अपडेट्स भी निकल के आ रहे हैं एंड जो मैच के कवरेज है वो भी हमारे Telegram चैनल पे मैं कर रहा हूँ। तो जिनको भी मैच के अपडेट्स चाहिए, जो भी साइट के जो अपडेट्स आते हैं वो जानने, तो आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। हर एक अपडेट Telegram पे कवर कर रहे हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे देने वाला हूँ, नहीं तो Telegram पे जाके आप at the rate sports univ seven search करके ज्वाइन कर सकते हो। दोनों टीम्स की Starting 7 को कंपेयर कर लिया जाए तो आप देख सकते हो दोनों टीम्स की Starting 7, जहां पे पुनेरी पलटन के रेडर्स में मोहित गोयत, असलम इनामदार एंड आकाश शिंदे देखने को मिल जाएंगे। वहीं पे जयपुर के टीम में हमें अर्जुन देसवाल, वी अजीत कुमार एंड राहुल चौधरी देखने को मिल जाएंगे। अब देखा जाए तो साफ साफ यहाँ पे पुणे का जो रेडिंग लाइनअप है वो यहाँ पे ज़्यादा बेहतर देखने को मिल रहा है, जहाँ पे मोहित असलम का डुओ देखने को मिल रहा है। आकाश शिंदे जो एक यंग रेडर है, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाई गए एंड एशियन गेम्स के लिए भी सिलेक्ट हुए थे। वैसे जयपुर के पास बेस्ट रेडर है पीकेएल नाइन का अर्जुन देसवाल, साथ ही में वी अजीत कुमार जो फाइनल प्लेऑफ में अच्छा खेले थे। तो मुझे लगता है कि ओवरऑल देखा जाए तो रेडिंग के मामले में पुणे की टीम थोड़ा आगे चल रही है। डिफेंस की बात की जाए तो कवर में हमें अभिनेश नटराजन एंड संकेत सावंत देखने को मिल जाएंगे एंड वहीं पे जयपुर में सुनील कुमार एंड रेजा मीर बघेरी देखने को मिल जाएंगे।
ओवरऑल देखा जाए तो सुनील एंड रेजा मीर बगेरी पिछले सीजन काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाए थे। अभिनय संकेत भी काफ़ी अच्छे डिफेंडर है, लेकिन मुझे लगता है कि कवर के मामले में जयपुर की टीम थोड़ा आगे चल रही है। सेम वही कॉर्नर की बात भी है जहां पे पुणे के पास गौरव खत्री एंड सादलू का इंक्लूजन हो चुका है, लेकिन जयपुर की बात की जाए तो इनके पास बेस्ट डिफेंडर अंकुश राठी है एंड साथ ही साथ सहुल कुमार है जो काफ़ी अच्छा खेल रहे हैं। सादलू एंड अंकुश दोनों ही लेफ्ट कॉर्नर के पोजीशन के बेस्ट डिफेंडर है दोनों ही टीम्स के पास। लेकिन राइट कॉर्नर की बात की जाए तो गौरव खत्री ने पिछले सीजन में 16 मैचेस में 21 पॉइंट ही स्कोर किए थे। वहीं पे सहुल कुमार की बात की जाए तो इन्होंने 24 मैचेस में 57 पॉइंट स्कोर किया था, तो सहुल कुमार अच्छे फॉर्म में भी है। तो कॉर्नर डिफेंस ओवरऑल जयपुर का स्लाइटली आगे चल रहा है। तो जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम Starting 7 के कंपैरिजन में आगे चल रही है, लेकिन पुणे की टीम भी कम नहीं है। अब यहाँ पे बात करते हैं उन प्लेयर्स के बारे में जिन पे सबकी नज़रें रहने वाली है। पुनेरी पलटन से शुरुआत किया जाए तो मुझे लगता है कि पुणे की टीम से मोहित गोयत पे सबकी नज़रें रह सकती है। मोहित गोयत इस मुकाबले में अच्छा खेल सकते हैं। ओवरऑल सीजन 9 में 17 मैचेस में 120 रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया था एंड 17 टैकल पॉइंट्स भी स्कोर किए थे। मैं श्योर नहीं हूं, लेकिन मुझे लगता है कि मोहित गोयत इस मुकाबले में टर्निंग पॉइंट बन सकते हैं। एंड जयपुर की खेमे से बात किया जाए तो मुझे लगता है कि वी अजीत कुमार इस मुकाबले में अच्छा खेल सकते हैं। दोनों ही टीम्स अपना पहला मुकाबला खेलने वाली है एंड ज़्यादा चांसेस है कि जो नामी प्लेयर है जो ओवरऑल अच्छा परफॉर्मेंस कर चुके हैं उन पे नजरें रहेगी। लेकिन मुझे लगता है कि मोहित गोयत एंड वी अजीत कुमार ये दो ऐसे नाम हैं जिन पे आ, अच्छा परफॉर्मेंस की भरोसा दिखाया जा सकता है। अब देखते क्या होता है। अब बात करते हैं प्रिडिक्शन के बारे में। इस मुकाबले में मेरे क्या प्रिडिक्शन रहने वाले, तीन प्रिडिक्शन में शेयर करने वाला हूं। सबसे पहले प्रिडिक्शन की बात की जाए तो मुझे लगता है कि सादलू इस मुकाबले में इतना भी अच्छा नहीं खेल पाएंगे। पटना पायरेट्स की टीम में थे, मैं एक बहुत ही बड़ा फैन हूँ सादलू का, जैसे पिछले दो सीजन से अच्छा खेले, लेकिन मुझे लगता है कि इस मुकाबले में शायद से वैसा प्रदर्शन ना दिखा पाए जैसा जाने जाते हैं। एंड दूसरे प्रेडिक्शन की बात की जाए तो मुझे लगता है कि असलम एंड मोहित में से कोई एक प्लेयर सुपर टेन स्कोर करेगा इस मुकाबले में। एंड आखिरी प्रिडिक्शन ये है कि पुनेरी पलटन की टीम ये मुकाबला जीतने वाली है। तो ये तो मेरे तीन प्रेडिक्शन थे। आपके क्या प्रेडिक्शन होने वाले आप कमेंट करके जरूर बताएगा। अगर आपको लगता है कि पुनेरी पलटन की टीम मुकाबला जीतेगी तो आप कमेंट सेक्शन में ऑरेंज हार्ट मेंशन कर सकते हो। एंड अगर आपको लगता है कि जयपुर की टीम मुकाबला जीतेगी तो आप कमेंट सेक्शन में जो पिंक हार्ट है वो यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। एंड अभी फिलहाल के लिए PKL Season 10 का जो लेटेस्ट पॉइंट्स टेबल है वो आपने नहीं देखा है तो लेफ्ट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो। एंड राइट साइड पे match number six Bengal Warriors and Bengaluru Bulls का मैच प्रीव्यू किया है, वो भी आप चेकआउट कर सकते हो। तब तक मैं मिलता हूँ ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.